Exercise करने से हमारे बालों की ग्रोथ बहुत अच्छे से होती है और ऐसी कौन सी Exercise है जिसको करने से हमारे बालों की health और ग्रोथ दोनों इंप्रूव होती है। सो, आज की इस वीडियो में हम इस टॉपिक के बारे में बात करेंगे। So hey guys, welcome back to my YouTube channel Yash Dhawan fitness. कैसे हो आप लोग? चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सो, जब आप Exercise करते हो ना तो आपकी बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन काफ़ी इंप्रूव हो जाता है। पैर से लेके सर तक ब्लड सर्कुलेशन बहुत अच्छे से होती है और जब भी ब्लड सर्कुलेशन अच्छी होगी ना तो आपकी बॉडी में काफ़ी आपको मदद मिलेगी। सो, उसी तरीके से जब आप Exercise करते हैं तो ब्लड सर्कुलेशन आपके सर तक आती है और उससे ही आपके बालों की health और ग्रोथ दोनों इंप्रूव होती है। ब्लड सर्कुलेशन तो वैसे भी हमारी बॉडी के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। डॉक्टर भी हमको सजेस्ट करते हैं कि Exercise करो और ऐसी Exercise करो जिसमें आपकी पूरी बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन बहुत अच्छे से होना चाहिए। हमारे बालों का झड़ने का कारण है stress और हमारे बालों का सफेद होने का भी कारण है stress. तो सबसे पहले हमको डॉक्टर भी सजेस्ट करता है कि अगर आप Exercise करोगे तो उससे आपका stress कम होगा और stress कम होने से बालों का झड़ना और बालों का सफेद होना कम हो जाता है। जिस तरीके से Exercise करने से आपकी बॉडी में stress कम होता है उसी तरीके से आपकी बॉडी में हैप्पी हार्मोन्स भी रिलीज होते हैं। कौन से होते हैं हैप्पी हार्मोन्स? जैसे कि dopamine, सुना होगा इसके बारे में नाम, सेरोटोनिन, और भी कुछ ऐसे सेल्स हैं जो हमारी बॉडी को हेल्प करते हैं, हमारे मूड को इंप्रूव करते हैं। तो इसीलिए अगर आप Exercise करते हो तो उससे आपका stress भी कम होगा, साथ ही साथ आपके हैप्पी हार्मोन्स रिलीज होंगे और वो आपको मदद करेंगे आपके बालों की ग्रोथ के लिए और आपके बालों की health के लिए। जब आप Exercise करते हो तो आपका बॉडी टेम्परेचर गर्म होता है और उस वजह से आपको पसीने आते हैं, लेकिन उसके साथ ही साथ आपके स्कैल्प में नेचुरल ऑयल्स भी निकलते हैं जो आपके स्कैल्प के लिए, स्कैल्प यानी आपका जो ये सर है इसके लिए बेनिफिशियल है और साथ ही साथ आपके बालों की ग्रोथ के लिए और health के लिए भी। जब कोई इंसान Exercise करना स्टार्ट करता है तो उसकी बॉडी उसको मदद करती है न्यूट्रिशंस को एब्जॉर्ब करने के लिए भी। अगर आप सोचोगे अगर आप Exercise वगैरह कर रहे हो तो उस केस में तो आप ये भी सोचोगे कि यार मैं Exercise कर रहा हूँ, इतनी मेहनत कर रहा हूँ तो अपनी डाइट पे भी ध्यान दो। तो आप जब अच्छी डाइट लेंगे और Exercise करेंगे तो आपकी बॉडी उन न्यूट्रिशंस को अच्छे से एब्जॉर्ब भी कर पाएगी और उसी वजह से आपके बालों में आपको ग्रोथ में भी मदद मिलेगी और hair loss भी आपका कम होगा, क्योंकि बालों का झड़ना भी आपकी बॉडी में न्यूट्रिशन की कमी होने से भी हो सकता है। रेगुलर Exercise करने से आपका स्लीपिंग पैटर्न भी सुधरता है। स्लीपिंग पैटर्न मतलब जो लोग रात को टाइम पे नहीं सोते हैं, अगर वो Exercise वगैरह करेंगे तो उनकी बॉडी एक्टिव होएगी, थकावट होएगी, तो इसलिए उनको अच्छी नींद आएगी, क्योंकि उनकी बॉडी में stress कम होता है, अच्छे हार्मोन्स रिलीज होते हैं और इसी वजह से उनको अच्छी नींद आती है और अच्छी नींद आने के कारण उनके बालों की health भी इंप्रूव होती है। सो अब मैं बात करूंगा ऐसी कौन सी Exercise है जिनको करने से आपके हेयर की health इंप्रूव होती है, आपके स्कैल्प अच्छा होता है। सो उस पर नंबर वन पे आता है कार्डियो। कार्डियो यानी कि जो हम ट्रेडमिल पे रनिंग वगैरह करते हैं या जो हम बाहर जॉगिंग वगैरह करते हैं, तो ये भी हमको मदद करता है क्योंकि इससे भी ब्लड सर्कुलेशन काफी इंप्रूव होती है हमारी बॉडी में और वही सारे काम जैसे कि अच्छे हार्मोन्स रिलीज होंगे, stress कम होगा, नेचुरल ऑयल्स रिलीज होंगे आपकी बॉडी में। सो ये सारे फैक्टर भी मदद करते हैं आपकी बॉडी में Hair Growth के लिए। लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप मॉडरेट कार्डियो करें, बहुत ज्यादा भी हाई इंटेंस कार्डियो ना करें क्योंकि उससे भी आपका stress बढ़ता है। H I I T workouts, ये आप गूगल कर सकते हो जिन लोगों को नहीं पता है। ये भी आपके हेयर की health में बहुत ही बेनिफिशियल है। जिन लोगों के पास टाइम की कमी होती है तो वो लोग H I I ट्रेनिंग करते हैं जिससे कि उनकी ब्लड सर्कुलेशन बहुत इंप्रूव हो, साथ ही साथ ब्रीथिंग भी इंप्रूव हो, और ब्लड सर्कुलेशन और ब्रीथिंग इंप्रूव होने से आपकी हेयर की health भी इंप्रूव होती है, साथ ही साथ आपका fat loss भी बहुत अच्छे से होता है। तीसरी Exercise, जो लोग gym वगैरह नहीं जा पाते तो वो लोग योगा भी कर सकते हैं। योगा भी आपको बहुत सपोर्ट करेगा, ये भी आपकी बॉडी में हैप्पी हार्मोन्स को रिलीज करता है, stress कम करता है, साथ ही साथ आपका फोकस भी बढ़ाता है अगर आप मेडिटेशन भी करते हैं। ब्रीथिंग Exercise होती है योगा में, तो उससे भी आपका fat loss भी होता है, साथ साथ आपकी हेयर की health भी इंप्रूव होती है। तो आप योगा भी कर सकते हैं अगर आप workout वगैरह नहीं करते हैं तो। ब्रीथिंग Exercise ऐसी बहुत सारी होती है, आप ऑनलाइन चेक कर सकते हो, यूट्यूब पे देख सकते हो। ऐसी बहुत सारी Exercise है जिसमें आपको ब्रीथिंग Exercise करनी है, सेम टू सेम योगा जैसी होती है वो भी। उसमें आपका फोकस भी इंप्रूव होगा, आपके हैप्पी हार्मोन्स भी रिलीज होंगे, आपकी बॉडी में stress कम होगा, तो उस वजह से आपकी हेयर की health भी इंप्रूव होगी। जैसा कि मैंने आपको कहा, आप जॉगिंग कर सकते हो सुबह के टाइम, मैक्सिमम 20 मिनट भी आप कर लोगे रोज के टाइम, तो उससे भी आपकी बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव होगा, साथ ही साथ ब्रीथिंग इंप्रूव होगी, आपकी हेयर की health इंप्रूव होगी। बेसिक जॉगिंग करनी है रोज के रोज अगर आप करोगे तो उससे भी आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। सो अगर आप ध्यान दोगे तो आपको मैंने जो भी Exercise बताई है सब में आपका सिर्फ एक ही पर्पस है कि आपको अपनी बॉडी में से stress को कम करना है, अच्छे हार्मोन्स को रिलीज करना है अपनी बॉडी में, आपको अच्छी डाइट पे फोकस करना है, ऐसे न्यूट्रिशंस पे फोकस करना है जो आपके हेयर की health को इंप्रूव करे। स्लीपिंग पैटर्न पे भी ध्यान देना है कि जो लोग रात को टाइम पे नहीं सोते हैं तो उसको भी इंप्रूव करना है। सो Exercise एक ऐसी चीज़ है जो अगर आप रेगुलर बेसिस पे करोगे तो आपकी ओवरऑल बॉडी में आपको बहुत सपोर्ट मिलेगा। लोगों को अभी भी नहीं पता है कि Exercise से कितने सारे बेनिफिट्स हैं। आज के लाइफस्टाइल में तो बहुत लोगों को stress है, लोगों को पता भी नहीं चलता कि उनको कितना ज़्यादा stress हो रखा है और उस वजह से वो गलत चीज़ों को अपनी डाइट में ऐड कर लेते हैं। सो गाइज, ये थी सारी इन्फॉर्मेशन Exercise को लेके। Exercise एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है हमारी बॉडी के लिए, लोग इस पे फोकस नहीं करते हैं, लेकिन अगर आप रोज के 30 टू 45 मिनट्स भी ऐड कर लोगे, Exercise पे फोकस करोगे, तो आपकी रोज की health काफ़ी इंप्रूव होगी। आने वाले टाइम में जो आपके एक्सपेंसेस लग सकते हैं वो रुक जाएंगे। सो हमको बेसिक Exercise ज़रूर ऐड करनी चाहिए अपनी लाइफ में, क्योंकि ये हमको आने वाले टाइम में बहुत बेनिफिट देगा। सो गाइज, आज की इस वीडियो में मैंने आपसे डिस्कस किया Exercise के बेनिफिट्स के बारे में जो आपको Hair Growth में काफ़ी मदद करेंगे। मैंने minoxidil को लेके भी एक वीडियो बनाई हुई है, जिन लोगों को Hair Loss की प्रॉब्लम है वो लोग जाके उस वीडियो को देख सकते हैं। उसमें मैंने कुछ ऐसी बातें भी डिस्कस करी है जो काफ़ी बेनिफिट करेगी, मतलब जो लोगों को नहीं पता है आज भी कि उनको इन सब चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए। सो minoxidil को लेके मैंने काफ़ी बारीक बातों को लेके बात करी है, आप उस वीडियो को जाके देख लेना, आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा। क्योंकि पर्सनली मेरे को खुद भी एक टाइम पे इतना ज़्यादा stress हो गया था कि मेरा खुद भी Hair Loss हुआ था, तो मैंने उसकी सारी डिटेल्स उस वीडियो में शेयर करी है। तो उसके बाद मैंने अपने बाल रिकवर करे, खुद से करे, सारी ट्रीटमेंट्स वगैरह खुद से करी, अपनी डाइट में चेंजेस करे। आपको दिख ही रहा है कि मेरे बालों में कितने चेंजेस आ गए हैं, पूरी तरीके से मेरा स्कैल्प कवर हो गया है। मैंने अपना stress कम करा, Exercise पे फोकस करा, डाइट पे फोकस करा, तो वो सारी चीज़ें मैंने उस वीडियो में शेयर करा है। सो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगर आप मेरे से कुछ पूछना चाहते हैं तो आप मेरे से यूट्यूब कमेंट सेक्शन के थ्रू भी पूछ सकते हैं, या आप मेरे को Instagram पे मैसेज भी कर सकते हैं, मेरी आईडी आपको शो हो रही होगी, आप मेरे को वहाँ पे फॉलो भी कर सकते हैं मेरे को सपोर्ट करने के लिए। सो आज की इस वीडियो में Exercise से मिलने वाले बेनिफिट्स जो आपको Hair Growth में मदद करेंगे, इसको लेके इतना ही। मिलेंगे अगली वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you for watching.